जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे सावन सोमवार के व्रत का क्या महत्व है, सावन सोमवार व्रत के नियम क्या हैं, पूजा की विधि क्या है, इस सावन सोमवार के व्रत में आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। सावन सोमवार व्रत से जुड़ी हम संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। दोस्तों, व्रत तो सभी लोग करते हैं, लेकिन व्रत का पूरा फल पाने के लिए व्रत के नियमों का पालन करना जरूरी होता है। सावन के सोमवार व्रत में सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। ध्यान रहे, इस दिन काले वस्त्र आपको धारण नहीं करने हैं। इसके बाद मन में व्रत का संकल्प लेना है कि आज मैं सोमवार का व्रत करूंगी और भोलेनाथ को प्रसन्न करूंगी। इस व्रत में दिन में केवल एक ही समय अन्न ग्रहण करना होता है। सायंकाल में सूर्यास्त के बाद आप भोजन करें। इस व्रत में भगवान भोलेनाथ की पूजा का विधान संपन्न करना होता है, अन्यथा व्रत करने का कोई औचित्य नहीं है। पूजन के लिए पूजा की थाली में रोली, चावल, हल्दी, अबीर, गुलाल, लाल सिंदूर, कपूर, धूपबत्ती, बेलपत्र, धतूरा, समीपत्र, कच्चा दूध, भस्म और चंदन, साथ में भोग के लिए दूध से बनी मिठाई रखें। ध्यान रहे कि भगवान भोलेनाथ को लाल पुष्प ना चढ़ाएं, आप नीले या सफ़ेद रंग के फूल चढ़ा सकते हैं। साथ में गंगाजल अवश्य रखें, इसके बिना पूजा अधूरी होती है। इन पूजन सामग्री के साथ आप शिवलिंग की पूजा करें और ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। यह पूजा आप हर सोमवार को निर्धारित समय पर ही करें। बात बता दें कि शिवलिंग पर जब भी जल चढ़ाएं तो आपको डायरेक्शन का ध्यान देना है, किस तरफ मुंह करके आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है। कहा जाता है कि कुछ लोग जब शिवलिंग पर जल चढ़ाते हैं तो किसी भी दिशा में खड़े हो जाते हैं, लेकिन सही दिशा नहीं होने के कारण उनकी सारी मनोकामनाएं अधूरी रह जाती है। तो शिवलिंग पर जल चढ़ाने की सही दिशा उत्तर दिशा है और उत्तर दिशा में मुंह रखकर शिवलिंग की पूजा करना श्रेष्ठ माना जाता है। कहते हैं ऐसा करने से पूजा का पूरा फल मिलता है और सारी मनोकामनाएं भी पूरी होती है। अब चलिए जानते हैं कि शिवलिंग पर बेलपत्र कैसे चढ़ाना चाहिए। तो बेल की पत्तियां जिस तरफ से चिकनी होती है आपको उसी तरफ से शिवलिंग पर चढ़ानी चाहिए। कभी भी शिवलिंग पर बिना जल के बेलपत्र ना चढ़ाएं। दोस्तों, आपको बता दें कि सावन माह को सबसे पावन माह माना गया है। ऐसा माना जाता है कि इस माह में भगवान भोलेनाथ कैलाश पर्वत से पृथ्वी पर भ्रमण करते हैं। इस माह में सोमवार भगवान भोलेनाथ का प्रिय दिवस होता है। सावन में सृष्टि अपनी कृपा बरसाती है और यह महीना सभी जीवों के लिए कल्याणकारी माना गया है। वैसे आपको बता दें कि सोमवार का व्रत तीन तरह के होता है। एक तो सामान्य सोमवार का व्रत, दूसरा सोलह सोमवार का व्रत और तीसरा सावन सोमवार का व्रत।
तीनों व्रतों का नियम अलग अलग है। अगर आप सोलह सोमवार का व्रत आरंभ करना चाहते हैं तो यह व्रत सावन सोमवार से आरंभ कर सकते हैं। सोमवार का व्रत कोई भी कर सकता है। अविवाहित कन्या सुंदर वर और संपन्न घर पाने के लिए यह व्रत रखती है। विवाहित स्त्री अपने लंबे और सुखी वैवाहिक जीवन के लिए यह व्रत रखती है। पुरुष इस व्रत को सुखी और शांतिपूर्ण जीवन बिताने के लिए करते हैं। आपको एक बात बता दें कि अगर सोमवार व्रत के दौरान पीरियड आ जाए तो महिलाएं क्या करें, तो पीरियड में पूजा ना करें तो अच्छा होगा। व्रत के दौरान पीरियड आ जाए तो व्रत ना छोड़ें, भगवान की मूर्ति का स्पर्श ना करें, आरती ना करें। अगर सोमवार व्रत से पहले पीरियड आ जाए रविवार को तो आप व्रत ना करें, लेकिन अगर व्रत वाले दिन आ जाए तो व्रत को छोड़ना नहीं है, व्रत को रखना है, लेकिन पूजा पाठ आपको नहीं करनी है। ध्यान में रखें कि संध्या समय में अगर आप भोजन करते हैं तो आप साधारण नमक अपने खाने पीने की चीज़ों में ना डालें, सेंधा नमक का इस्तेमाल करें तो बेहतर होगा। वैसे तो मान्यता है कि सावन सोमवार के व्रत में फलाहार रहा जाता है, लेकिन अगर संभव ना है तो आप सेंधा नमक डालकर कुछ फलाहारी बना सकते हैं, जैसे जैसे आप मकाना जैसे आप मखाना, मूंगफली या कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकती हैं। आप फ्राई करते समय सेंधा नमक एवं शुद्ध घी का इस्तेमाल करें। फलाहारी चिप्स भी आप खा सकती हैं। साथ ही व्रत में सिंघाड़े के आटे का हलवा, कुट्टू के आटे की पूरी या डोसा भी बनाकर आप खा सकती हैं। साबूदाने का खीर या साबूदाने के बड़े बनाकर भी आप खा सकती हैं। इसके अलावा आपको बता दें, गेहूं, चावल, मैदा, बेसन, सूजी, कॉर्न, आइसक्रीम, हींग, मेथी दाना, गरम मसाला या धनिया पाउडर आपको इस्तेमाल नहीं करना है। मसालों में आप जीरा, सेंधा नमक, काली मिर्च, छोटी इलायची, जायफल, लौंग, अनारदाना, अदरक, हरी मिर्च और हरे धनिया का इस्तेमाल कर सकती हैं। अगर आप सब्जी का इस्तेमाल करना चाहें तो आप व्रत में आलू की रेसिपी ट्राई करें। जीरा आलू, दही आलू इस्तेमाल कर सकती हैं। आलू की टिक्की भी बना सकती हैं। इसके अलावा आप लौकी की खीर भी खा सकती हैं मीठे में। कच्चे केले की टिक्की भी बनाकर आप खा सकती हैं। तो दोस्तों, आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.